नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों हमारे वीडियो में दिखाया जा रहे हैं ये फल, देख लीजिए, ये कोई साधारण फल नहीं है। इसे हनुमान फल के नाम से जाना जाता है। माना जाता है कि इस फल की आकार हनुमान जी महाराज के गदा की तरह होती है और वीडियो में देख करके आप जो है पहचान भी सकते हैं, देख सकते हैं। इसमें भगवान हनुमान की शक्ति बसते हैं। हनुमान फल से अद्भुत से अद्भुत कार्य किए जा सकते हैं और ऐसे मान्यता है यदि लगातार नब्बे दिनों तक हनुमान फल को खाया जाए तो खाने वाले की जो वृद्ध शरीर है वह भी नवयुवक नवयुवक जैसा बन जाते हैं। इस बात को झुठलाया नहीं जा सकता। आइए जानते हैं गरीबी मिटाने के लिए, दुख मिटाने के लिए इस फल का किस प्रकार प्रयोग किया जाए। ये हनुमान जी महाराज के चमत्कारिक फल कहे गए हैं। अगर आप भी हनुमान जी महाराज के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, इस वीडियो को पूरा देखना और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखना। अगर आप ऐसा नहीं करते तो मैं समझ जाऊंगा कि आप हनुमान जी महाराज के भक्त नहीं हैं। ऐसा माना जाता है इस फल पर पूरी तरीके से अगर बंधन लगा करके पीपल पेड़ पर चढ़ा करके आ जाया जाए हनुमान जी महाराज के ध्यान करते हुए तो इच्छा की पूर्ति होती है। कर्ज मुक्ति करने के लिए, कर्ज मुक्ति से पाने के लिए इस फल को मंगलवार के दिन हनुमान जी महाराज को अगर ग्यारह की संख्या में चढ़ा दिया जाए तो कर्ज से मुक्ति मिलती है तथा आकस्मिक धन प्राप्त होता है। ऐसा भी माना जाता है इस फल को धूप में सुखा करके इसे रख लिया जाए और इसके पाउडर बना करके, इसके पाउडर बना करके इस पाउडर को अगर आग में जलाया जाए और घर में इसके धुएं दिखाया जाए तो घर से नकारात्मक शक्ति समाप्त हो जाते हैं। साथ ही घर में भूत प्रेत नकारात्मक शक्ति जो भयंकर बाधा आपके लगी हुई सारे बाधा जो है समाप्त होकर के आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव होने लगता है। इस फल को अगर शुभ नक्षत्र में ला करके अगर केवल इसके बीज निकाल करके पूजन स्थान या धन पेटी में रखा जाए तो सारा घर अर्धन से भर जाते हैं, सारे घर में धन की कमी नहीं होती। इस फल की जड़ को अगर राम फल की जड़ के साथ ताबीज में भर करके पहना जाए तो कदम कदम में सफलता मिलने लगती है, बंद किस्मत के ताले खुल जाते हैं, धन दौलत रुपया पैसा जो चीज चाहिए आपको वह सारे चीज जो है प्राप्त होना शुरू हो जाते हैं। अभी तक कमेंट बॉक्स में जय श्री राम नहीं लिखे तो लिख दीजिए और इस वीडियो को शेयर करना न भूलना। धन्यवाद, नमस्कार।